हेलो दोस्तों, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. Good morning all of you. आज हम जो है सिविल प्रोसीजर कोड 1908 के ऑर्डर नंबर 21 से लेकर 30 तक के सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करने वाले हैं। लास्ट जो MPCJ 2023 एग्जाम की जो हमारे ऑर्डर्स की क्लास थी वहां पर हमने 1 से लेकर 20 तक करना था, लेकिन हम 1 से लेकर ऑर्डर नंबर 7 तक ही कर पाए थे और 8 से लेकर 30 तक आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। तो जल्दी से फटाफट से बता दीजिए कि एक बार वॉइस क्लियर है तो हम आज के इस इंटरेस्टिंग सेशन को स्टार्ट करते हैं। और हमारा कल जो क्लास होगी वो आखिरी क्लास होगी सिविल प्रोसीजर कोड 1908 के जो हमारे 31 से लेकर 51 तक के ऑर्डर बचे हैं उसके जो है हम सारे के सारे एमसीक्यूज करके अपना MPCJ 2023 के प्रीलिम्स के पहले पेपर को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। उसी के साथ में जो है आपको देखने को मिलेगा जब हमारा पहला पेपर कंप्लीट हो जाएगा तो नेक्स्ट सब्जेक्ट हम इंडियन पीनल कोड लेने वाले हैं, जहां पर हम 4 या 5 दिन में, मेजरली 4 दिन लगेंगे आईपीसी को करने के लिए और आई पूरा इंडियन पीनल कोड को हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद सीआरपीसी और एविडेंस करके फिर हम जो है माइनर एक्ट्स की तरफ अपने एमसीक्यूज की शुरुआत करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि StudyIQ Judiciary का जो लाइव फाउंडेशन बैच 10 है, इस 10th बैच में एडमिशन लेने की आज आखिरी तारीख है। तो आज जितने भी लोग प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू की तैयारी करना चाह रहे हैं 2024 या फिर 2025 में सिविल जज जूनियर डिवीजन के एग्जाम को देने के लिए, उनके लिए ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप judiciary के लाइव फाउंडेशन बैच में आज ज्वाइन कर सकते हैं। एडमिशन आज रात 12 बजे तक ओपन है, रात से ये एडमिशन कैंसिल हो जाएंगे, फिर आपको 10th बैच में एडमिशन नहीं मिलेगा। अगर आप 10th बैच में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको एपीयू का कोड यूज करना है और ये जो कोर्स है आपको 21,999 में 2 साल की वैलिडिटी के साथ दिया जाएगा, जहां पर 12 महीने में आपको लाइव क्लास के अकॉर्डिंग जो है सारी की सारी चीजें कवर कराई जाएंगी। ट्वेल्थ मंथ में आपको पूरा कोर्स लाइव पढ़ाया जाएगा, जहां पर प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की तैयारी आपको कराई जाएगी। मूविंग अहेड, आज के सेशन की पीडीएफ या फिर CPC के जितने भी क्वेश्चन हमने अभी तक किए हैं वो आप मुझसे डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं Apurva Sharma ऑफिशियल इस टेलीग्राम ग्रुप पर। ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है, या फिर Apurva Sharma 252 के इस इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी मुझसे कोई भी जानकारी साझा की जा सकती है। दोनों ही जो है क्या, दोनों ही जो है सोशल मीडिया हैंडल्स पर आपको जो है सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, प्लस जितने भी क्वेश्चन हम कर चुके हैं या करते रहते हैं वो सब यहीं पर प्रोवाइड किए जाते हैं। मूविंग अहेड, अब चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को और फटाफट से जो है आप अपना ऑर्डर नंबर 7 8 तक हमने डिटेल में कर लिया था, उसी के आगे अब हमको कंटिन्यू करना है। ठीक, dismissal of the suit under rule 3 of order number 9 of the civil procedure code, option A Bar a fresh suit in respect of the same cause of action. Option B, does not bar a fresh suit in respect of the same cause of action. Option C, may bring a fresh suit with the leave of the high court. Option D, may bring a fresh suit with the leave of the district जज। तो अब यहां पर आपसे क्या कह रहा है, यहां पर आपसे कह रहा है ऑर्डर नंबर 9 रूल नंबर 3 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें डिसमिसल ऑफ सूट की, तो डिसमिसल ऑफ सूट में जो है आपको क्या चीजें देखने को मिलती हैं। तो जब हम ऑर्डर नंबर 9 और रूल नंबर 3 की बात करते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि order 9 rule 3 does not bar a fresh suit in respect of same cause of action. Option number B is the correct answer of this question. B जो है क्या है, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। मूविंग अहेड, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Defendant may apply for sitting, setting aside a decree passed by ex parte against him to option A, the court which passes the decree, option B, the High Court, option C, the appellate court, option D, any of the above. अब यहां पर पूछ रहा है कि डिफेंडेंट के अगेंस्ट अगर कोई भी एक्स पार्टी डिग्री को पास कर दिया गया है, एक्स पार्टी डिग्री कब पास की जाती है, जब डिफेंडेंट कोर्ट के बुलाने पर आए नहीं, तब हम जो है उसके अगेंस्ट एक्स पार्टी डिग्री को ऑर्डर करते हैं, जिससे कि उसको सुनने का अधिकार खत्म कर दिया जाता है और डायरेक्टली उसके अगेंस्ट में जजमेंट सुनाने की कोर्ट की पावर होती है। तो ऐसे केसेस में जब डिफेंडेंट अपीयर नहीं हुआ है और उसके खिलाफ एक्स पार्टी डिग्री को दे दिया गया है, तो एक्स पार्टी डिग्री को सेटिंग असाइड कराया जा सकता है किस कोर्ट के द्वारा, या उस कोर्ट के द्वारा जिसने डिग्री को पास किया था, दूसरा हाई कोर्ट के द्वारा, तीसरा अपीलेट कोर्ट के द्वारा, चौथा any of the above court के द्वारा। जल्दी से आपको इसका आंसर करना है, फटाफट से इसका आंसर करते रहिए, जल्दी से सारे लोग इसका आंसर करेंगे। Option number A, very nice. ठीक है, तो यहां पर देखने को मिलेगा कि अगर डिफेंडेंट ने क्या किया है, सेटिंग असाइड किया है किसी भी डिग्री को, तो एक्स पार्टी डिग्री को अगर सेट असाइड कराना है, खत्म कराना है, तो जस्टिफिएबल ग्राउंड्स जो है क्या करने होंगे, आप जो भी डिफेंडेंट है वो क्या करेगा, जस्टिफिएबल ग्राउंड उस कोर्ट के आगे रखेगा जिस कोर्ट ने वो डिग्री पास की है, और वो कोर्ट जो है अगर उससे एग्री होता है कि डिफेंडेंट सही बोल रहा है, ऐसी सिचुएशन हो सकती है, तो ऐसे केसेस में हमें देखने को मिलेगा कि ऐसे केसेस में यहां पर पूरी तरीके से हम उसी कोर्ट से डिग्री को सेट असाइड करा लेंगे। तो option number A is the correct answer of this question. Moving ahead, the leave may be granted by the civil court to deliver the interlocutories. Option A, only to a defendant since the plaintiff is the master of the suit. Option B, even if they relates to a matter not in the question in the suit. Option C, notwithstanding the objection taken by the opposite party. Option C, if the if if it considered the same necessary for the disposing of the, uh, case fairly. ठीक है, किसकी बात कर रहा है, यहां पर बात हो रही है किसकी, leave may be granted by the civil court to deliver the interlocutory orders. ठीक है, तो यहां पर आपको इसका जो है सही आंसर देना है। कितने लोगों ने इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर्स के बारे में पढ़ रखा है, सबसे पहले तो ये बताइए। Very good morning all of you, सारे लोग कनेक्ट हो गए हैं तो फटाफट से आप क्या करिए, फटाफट से जो है अब अपने क्वेश्चंस पर मेजर फोकस करिए और क्वेश्चंस को करना स्टार्ट कर दीजिए।
चलिए, तो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर को देखें तो यहाँ पर देखने को मिलेगा if it consider the same necessary disposing of a case fairly, तो option number D is the correct answer of this question. ठीक, मूविंग अहेड आगे आते हैं। Where a plaintiff sues upon a document in his power और possession, he must produce it or a copy thereof, option with along with the plaint, option D at the time of giving of evidence, option C at the time of framing of issue, option D when order by the court. अब यहां पर क्या कह रहा है कि अगर किसी भी प्लेंटिफ के पास क्या है, प्लेंटिफ के पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो क्या कर रहा है, इस डॉक्यूमेंट को पूरी तरीके से आपको जो है प्रोड्यूस कर सकते हो जब उसके पास में है या फिर पोजेशन में है, किस टाइम पर, along with the plaint, plaint के साथ में करेगा, या फिर जब उसको एविडेंस देना है जो उसके पास डॉक्यूमेंट है तब करेगा, या फिर वो जो है फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज के टाइम पे कर सकता है, या फिर जो है ऑर्डर ऑफ द कोर्ट के सामने कर सकता है। ठीक है, तो यहां पर आपको देख आंसर करना है, जल्दी से इसका आंसर करिए। ठीक है, तो अगर हम देखें कि अगर कोई भी प्लेंटिफ है जो कि हमें पूरी तरीके से क्या करना चाहता है, पूरी तरीके से उसके पास ऐसा कोई डॉक्यूमेंट है जो कि उसके फेवर में है और उसको जो है केस में आगे लीड दिला सकता है, या फिर कोई भी पोजेशन, उसके पास किसी भी चीज का पोजेशन है जिसको वो अपने बेनिफिट के लिए यूज करेगा, तो वो कब यूज कर सकता है, वो जो है at the time of framing of issues जो है कोर्ट में सबमिट करेगा। Option number C is the correct answer of this question, जिससे कि कोर्ट उसकी बातों को समझे और उसको आगे जिताया जा सके। Moving ahead, the consequences of non-compliances with the order to answer interrogatories or for discovery or inspection of document have been dealt with under order number 11, rule number 12, order number 12, rule number 11, order number 11, rule number 21, order number 12, rule number 21। Most important question है इंटरलोकेटरीज का, जो कि आपसे हमेशा एग्जाम में पूछा जाता रहा है। वैसे आपको इंटरलोकेटरी वाले मतलब एक से जब 11 से हम ऑर्डर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं सिविल प्रोसीजर कोड में, तो 11 से लेकर 20 तक ज्यादा एमसीक्यूज बनते नहीं हैं, क्योंकि जो मेजर एमसीक्यूज हैं वो जो है ऑर्डर नंबर 1 से लेकर 10 तक ही आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर हम इन क्वेश्चंस की बात करें तो ये सिंपल क्वेश्चन है जो हमसे यहाँ पर पूछे जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो हमारा इंटरलोकेटरीज की बात की गई है, किसकी, डिस्कवरी, इंस्पेक्शन और a document have been dealt under, under the order number 11 rule number 21 of the civil procedure code. तो ऑप्शन सी जो है क्या है, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। मूविंग अहेड नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। When a party is called upon by notice to admit the fact by the other party under Order 12 Rule 4 of CPC, the party on whom the notice has been served has to admit the facts within 15 days from the service of notice, 9 days from the service of notice, 7 days of the service of notice, 6 days of the service of notice. किसकी बात कर रहा है? ऑर्डर नंबर 12 रूल नंबर 4 के अकॉर्डिंग जो है आपको नोटिस देना है किसी भी पार्टीज को फैक्ट को एडमिटेड करने का। तो ऐसे केसेस में हम कितने दिन में ये सारी चीजें कर सकते हैं। ठीक, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि आप जो है कितने टोटल 6 डेज में कर सकते हो। ऑप्शन नंबर D is the correct answer. याद रखना ये ऑर्डर नंबर 12 से, ऑर्डर नंबर 12 से, ठीक है, हमारे एक तो 6 दिन वाली बात है, एक 7 दिन वाली बात है। यहाँ से आपके प्रीलिम्स में एमसीक्यू बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं कि कब 6 दिन आंसर सही होता है और जो है कब जो है 7 दिन आंसर सही होता है। Is it clear? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Under order 12 rule 2, the code of civil procedure, the time to be given to a party to admit any document when called by notice is option A 15 days, 10 days, 7 days या फिर 21 डेज। इन दोनों ही क्वेश्चंस को समझना जरूरी है क्योंकि एक में आपको 6 डेज का आंसर देखने को मिलेगा और दूसरे में आपको, दूसरे में आपको देखने को मिलेगा कि इसका जो सही आंसर है वो 7 days from the date of service of notice. Option number C is the correct answer of this question. तो सी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। मूविंग अहेड, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The document are submitted with plaint and written statement, the parties may get benefit of these document. These document may be submitted upon which time? Option number A, along with the plaint and the written statement before deciding the fact in issue. Option number C, at the time of decision. Option number D, any of time. ठीक, any of the time. तो यहाँ पर चार ऑप्शन इसको दिख रहे हैं। तो यहाँ पर पूछ क्या रहा है, the document are submitted with plaint and the written statement, the parties may get benefit of these document, these document may be submitted upon which time. ठीक, तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि अगर किसी भी पार्टी के पास कोई भी डॉक्यूमेंट है जो कि वो अपने फेवर में प्रूफ कर सकती है, तो ऐसे केसेस में अगर वो डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए गए हैं पार्टी के द्वारा तो वो उनको कहाँ पर बेनिफिशियल होंगे। ठीक, along with the plaint and the written statement before deciding the fact and issue at the time of decision या फिर एट एनी टाइम। ठीक, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number A, along with the plaint and the written statement के साथ ही आपके पास, चाहे आप प्लेंटिफ हैं या फिर आप डिफेंडेंट हैं, आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपके फेवर में हैं और आपको ऐसा लगता है कि ये आप कोर्ट को दें जिससे कि क्या हो, ये अगर आप कोर्ट में पहुँचा देंगे तो कोर्ट आपके क्या करेगी, आपके बेनिफिट में या फिर आपके फेवर में डिसीजन दे देगी। तो ऐसे सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको क्या करना होगा, अपने केस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए या तो प्लेंट के साथ और रिटन स्टेटमेंट के साथ ही सबमिट करना होता है। Option A is the correct answer. Court may not frame issue on the basis of allegation content made by the parties in pleading, on oath, application या फिर डॉक्यूमेंट। ठीक है, क्या कह रहा है, court may not frame the issue on the basis of allegation made by the parties, pleading पर, ओथ पर, एप्लीकेशन पर या फिर डॉक्यूमेंट्स पर, किस पर जो है फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज नहीं कर सकती है कोर्ट, ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक, जल्दी से आंसर कीजिए सारे लोग।
भाई इतने लोग बैठे हुए हैं और आंसर नहीं कर रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हो? आज किसी ने पढ़ के नहीं आए हो क्या? मैंने आपको कल ही बताया था कि हम जो है ऑर्डर नंबर 21 से लेकर 30 तक के क्वेश्चन तो करेंगे ही, प्लस जो हमने ऑर्डर नंबर 8 तक पढ़ा है तो 9 से लेकर 20 तक के भी क्वेश्चन करेंगे। तो आप सारे लोगों ने आज के लिए तैयार नहीं किया है क्या? MPCJ का पेपर आपका 14 जनवरी को है, उसके लिए I hope आपकी तैयारी हो गई होगी, ठीक। तो in application option number C is the correct answer of this question. C जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है। Under civil procedure code issue in a suit are framed in respect of option number A question of law, option number B question of fact, option number C mixed question of fact and law, option number D all of the above. क्या कह रहे हैं? Issue in a suit are framed in respect of, जितने भी हमारे सिविल प्रोसीजर कोड में इश्यूज को फ्रेम किया जाता है वो किसके रिस्पेक्ट में किया जाता है? क्या हम जो है इश्यूज को लॉ के रिस्पेक्ट में फ्रेम करते हैं या फिर जो है हम फैक्ट्स के, या फिर mixed, mixed question of fact या फिर लॉ, या फिर ऑल ऑफ द अबव? किस रिस्पेक्ट में हम CPC में इश्यूज को फ्रेम करते हैं? इश्यूज को फ्रेम किया जाता है dispute, dispute, disputed point of the parties. जब आप इस पर disputed point of the parties पर जब ये सारी चीजें करते हो तो यहाँ पर आपको दो चीजें देखने को मिलती हैं कि हम अगर इंडियन लॉ के प्रोस्पेक्टिव से देखें तो हमें question of law, question of fact और mixed question of law and fact दोनों ही चीजें देखनी पड़ती हैं। All of the above is the correct answer होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए कि पार्टीज के जो भी इश्यूज होंगे जहाँ पर डिस्प्यूट है, एक पार्टी क्या कर रही है, एक पार्टी एजर्ट कर रही है, दूसरी पार्टी डिनाई कर रही है, ठीक है, एक एजर्ट कर रही है, एक डिनाइल कर रही है। तो यहाँ पर दो बातें हैं कि जो इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, मतलब जिस पॉइंट पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है वो पॉइंट बनाया जाएगा और वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट किस लॉ में जो है क्या करता है, किस लॉ में डील करता है और क्या इसका प्रोसीजर रहने वाला है, क्या इसका प्रोसीजर रहने वाला है, ये सारी भी चीजें हमें देखनी होती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका क्या हो जाएगा, option number D is the correct answer of this question. Making the fact in issue is the duty of parties, is the duty of advocate of parties, is the duty of court, is the duty of government counsel. यहां पर क्या कह रहे हैं कि अगर पार्टीज के बीच में क्या है, पार्टीज के बीच में अगर फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज की जा रही है या फिर इश्यूज को बनाया जा रहा है तो ये किसकी ड्यूटी है। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, दो चीजें मैंने आपको बताई कि हम जो है जब भी सिविल कोर्ट में कोई भी पार्टी मतलब अपना कॉज ऑफ एक्शन लेकर जाती है दूसरी पार्टी के अगेंस्ट में, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं क्या कहते हैं, कॉज ऑफ एक्शन, मतलब main reason, main reason of plaintiff, ठीक है, हम उसको मेन रीजन ऑफ प्लेंटिफ बोलेंगे। इसी मेन रीजन पर जो है कोर्ट में पहुँचा है कौन, हमारा प्लेंटिफ, जो कि वादी है जो सूट लेकर आया है और किसके अगेंस्ट लेकर आया है, that is called as defendant. ठीक, तो यहाँ पर आपको क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि इन दोनों के बीच में जो भी पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है, मतलब एक ने कहा कि इसने 5 लाख रुपए ले रखे हैं, दूसरा बोला नहीं साहब 5 लाख नहीं ले रखे, 2 लाख तो ले रखे हैं, तो 2 लाख के लिए तो मैं एग्री कर रहा हूं, लेकिन बचे हुए 3 लाख के लिए मैं डिसएग्री कर रहा हूं। तो यहाँ पर पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट क्या हुआ, 3 लाख रुपए पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हुआ, क्योंकि प्लेंटिफ कह रहा है कि मैंने 5 दिए थे, डिफेंडेंट कह रहा है नहीं 2 दिए थे, इस बात को मैं मान रहा हूं, लेकिन 3 नहीं दिए थे। तो यहां पर इसी पॉइंट पर जो है क्या होगी, इसी पॉइंट पर जो है फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज किए जाएंगे, इश्यूज को जो है फ्रेम किया जाएगा। और यहां पर ये जो है क्या, ये कोर्ट की ड्यूटी होती है कि जो भी कॉन्फ्लिक्टेड पॉइंट है बिटवीन द पार्टीज उस पर जो है कोर्ट क्या करेगी, अपने जो है इश्यूज को फ्रेम करेगी। तो option C is the correct answer of this question. Date appointed by any court for presenting list of the witness by the parties to obtain the summons to them for their attendance in court shall not be later than option number A 10 days, 15 days, 18 days और 30 days। क्या कह रहा है यहां पर, कह रहा है कि अगर समन्स को भेजकर कोई भी डेट अपॉइंट कर दी गई है कि आप अपने जो है विटनेसेस को लेकर आइए जिससे कि आपकी कंटेंशन को स्ट्रांग रखा जा सके। मतलब आपने जब केस फाइल किया था तो केस के समय आपने जब फ्रेम इशू, फ्रेमिंग ऑफ इशू हुए थे तो वहां पर अपने विटनेस की एक लिस्ट सबमिट की होती है कि इस केस में मेरे ये ये लोग गवाह हैं, तो उन गवाहों को जो है कितने दिन के अंदर समन्स भेज के बुलाया जा सकता है, 10 डेज के अंदर, 15 डेज के अंदर, 18 डेज के अंदर या फिर 30 डेज के अंदर। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, most important for MPCJ. MPCJ में ये आपको कई बार पूछा गया है, MPCJ के साथ साथ अदर स्टेट्स में भी इसको कई बार रिपीटेडली पूछा गया है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, जो कि आपके प्रीलिम्स के प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। B 15 days is the correct answer of this question. Moving ahead, question आगे चलते हैं। In which condition the officer in charge of the prison may refuse to produce the prisoner for evidence despite court order. Option number A, where the prisoner is related to a ruling party. Option number B, where the prisoner is ex minister. Option number C, where the prisoner is the government servant. Option number D, where the medical officer has certified the prisoner is unfit to be remove. ठीक, तो यहां पर क्या कह रहा है कि अगर किसी भी इंसान को एज अ विटनेस जो है बुलाया जा रहा है कोर्ट के ऑर्डर के बाद, तो जो ऑफिसर इंचार्ज होगा, officer in charge of police station या फिर ऑफिसर इंचार्ज ऑफ प्रिजन जो होंगे, उनके पास क्या होगा, उनके पास ये अधिकार है कि वो जो है उसको प्रोड्यूस करने से मना कर सकते हैं। कब मना कर सकते हैं, ये चीज आपसे पूछी गई है। तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि जब वो व्यक्ति क्या है, जब वो व्यक्ति पूरी तरीके से मेडिकली फिट नहीं है, तो ऐसे केसेस में जो भी हमारा क्या होगा, जो भी ऑफिसर इंचार्ज होगा, ऑफिसर इंचार्ज ऑफ जो है प्रिजन, उसके पास क्या होगा, ये अधिकार होगा कि वो उसको लाने से क्या कर दे, मना कर दे। दूसरी एक और सिचुएशन है जहां पर एक व्यक्ति ऐसा है जिसको एज अ विटनेस जो है प्रोड्यूस किया जाना है समन्स भेज के, तो अगर उसको जेल से बाहर लाकर कोर्ट में लाया जाएगा तो बहुत ज्यादा अफरा तफरी मच सकती है। ऐसे केसेस में भी जो है क्या होता है, क्रूशियल केसेस में भी जो है पूरी तरीके से जो जेलर साहब होते हैं वो मना कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अगर वो मेडिकली अनफिट है, जो कि कोर्ट में आकर अपने जो है क्या कोर्ट में नहीं आ सकता, तो ऐसे केसेस में कोर्ट के ऑर्डर आ जाने के बाद सम्मन्स को इशू करने के बाद भी जो है ऑफिसर इंचार्ज क्या करेगा, ऑफिसर इंचार्ज पूरी तरीके से उसको प्रोड्यूस नहीं करेगा। मूविंग अहेड, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। If sufficient cause is shown by a parties for the adjournment, the hearing of the case, the court shall not adjourn the case more than once, twice, thrice या फिर फोर टाइम्स। यहाँ पर कह रहा है कि अगर नॉर्मल केस की बात करें तो नॉर्मल केस में जो है कितनी बार एडजर्नमेंट मिल सकती है ये आपको CPC में पता होना चाहिए। और उसके बाद अगर पार्टी एक्सेप्शनली क्या कर रही है, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस दिखा रही है कि वो जो है नहीं आ पाएँगी, तो कोर्ट उसको तीन बार के बाद ज्यादा मतलब क्या करेगा, पोस्टपोन करेगा। उसके लिए कोर्ट चाहे तो तीसरी बार के बाद से ही जो है कॉस्ट इंपोज करना स्टार्ट कर सकता है। तो नॉर्मली हमारे सिविल प्रोसीजर कोड में बताया गया है कि आप थ्री टाइम्स जो है थ्री टाइम्स एडजर्नमेंट दे सकते हो किसी में, जो किसी भी केस में थ्री टाइम्स दे दोगे। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि तीन बार अगर आपने एग्जम्पशन दे दिया है तो चौथी बार के लिए पार्टी को जो है कॉज को शो करना होगा, नहीं कर पाते हैं तो कॉस्ट, कॉस्ट शो कर भी देती है पार्टी जो है थ्री टाइम्स एडजर्नमेंट ले चुकी है पहले ही, वो चाहती है कि फोर्थ बार भी जो है क्या मिल जाए, फोर्थ टाइम भी जो है उनको फोर्थ टाइम भी एडजर्नमेंट मिल जाए। तो ऐसे केसेस में कोर्ट उनके रीजन को सुनने के बाद भी, रीजन को सुनने के बाद में भी क्या करेगी, उन पर जो है कॉस्ट को इंपोज कर सकती है। Is it clear? तो option number three C is the correct answer of this question. Moving ahead, आगे चलते हैं। In a suit, plaintiff himself wishes to appear as a witness without any permission of court. He may so appear. Option A, any time before the evidence from the plaintiff side is over. Option B, at any time before the evidence from the defendant is over. Option C, at any time before the argument had heard. Option D, only before any other witness on his behalf has been examined. ठीक, तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि प्लेंटिफ अपने आप को एज अ विटनेस कोर्ट में लेकर आना चाहता है। प्लेंटिफ चाहता है कि वो एज अ विटनेस ही जो है अपने केस में चला जाए, तो उसके लिए उसको कब जो है कोर्ट मतलब कब उसको बुलाया जा सकता है। ठीक, तो यहाँ पर देखिए only before any other witness in his behalf has been examined. ठीक, तो ये जो है कंडीशन है जहाँ पर जो सूट लेकर आए, जिसने सिविल सूट को फाइल किया है, ठीक है, वही व्यक्ति एज अ विटनेस यहाँ पर आ रहा है। तो option number D is the correct answer of this question. Moving ahead, prisoner as defined under Order 16A of the Civil Procedure Code 1908 includes option number A, any place which has been declared by the government, by the journal or the special order to be a subsidiary jail. Option number D, any reformatory borstal institution or the other institution like nature. Option number C, both A and B. Option number D, only A is correct. ठीक, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, ऑर्डर नंबर 16 रूल ए के अकॉर्डिंग जाइए तो definition of prison under the civil procedure code क्या दे रखी है।
डेफिनेशन ऑफ प्रिजन आपसे पूछी जा रही है, तो बताइए प्रिजन की डेफिनेशन क्या है। Any place which has been declared by the government by the general और the special order to be a subsidiary jail, that is the most important definition. दूसरा, अब याद रखना कि इस डेफिनेशन से भी पूछ लेगा what do you mean by jail under CPC, ठीक। तो ऐसी सारे प्लेसेस जो कि जनरल और स्पेशल ऑर्डर से बनाए गए हैं, कहां पर, किसी भी जो है गवर्नमेंट के ऑर्डर के द्वारा, तो वो सारी जो है प्लेस हम जेल के अंदर काउंट करेंगे। दूसरा, एनी रिफॉर्मेटरी ब्रोस्टल इंस्टीट्यूशन और अदर इंस्टीट्यूशन, ये तीन वर्ड याद रखिएगा, कोई भी रिफॉर्मेटरी इंस्टीट्यूशन, ब्रोस्टल इंस्टीट्यूशन या फिर अदर इंस्टीट्यूशन, देख वो भी जो है किसमें, हमारे सिविल प्रिजन में काउंट होंगे, ठीक है। CPC के अंदर वो जो है प्रिजन में काउंट होंगे, इसी वजह से option number C is the correct answer, both A and B. याद रखने वाली बात एक और है कि ये दोनों ही क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी जो है बीच बीच में से क्वेश्चन आपसे जो है किसमें, इसमें इजीली पूछे जाते हैं। तो C is the correct answer. Moving ahead, next question पर आते हैं। Under the rule 18, uh, under order 18 rule 4 sub rule 1 of the civil procedure code, the examination in chief of witness shall be recorded by the जज, by the commissioner appointed by the court, on affidavit या फिर ऑल ऑफ द अबव। क्या कह रहा है कि अगर हम जो है ऑर्डर नंबर 18 रूल 4 सब रूल 1 के अकॉर्डिंग जाएं तो जो भी विटनेसेस होंगे, मतलब गवाह होंगे, उन, उन गवाहों की गवाही जो है हम कैसे लेते हैं, जज के द्वारा ली जाती है या फिर कमिश्नर जो अपॉइंट किए गए हैं कोर्ट के द्वारा वो, ठीक है, या फिर एफिडेविट पे ली जाएगी या फिर ऑल ऑफ द अबव, ठीक। तो CPC के जो अगर हम ऑर्डर नंबर जो है 18 में जाएं, रूल 4(1 में देखें तो जितने भी विटनेसेस हैं उनकी जो है क्या, उनकी गवाही सब कब ली जाएगी, वो जो है एफिडेविट पर ली जाती है। तो option number C is the correct answer of this question. Moving ahead, आगे आइए। Documents which are meant for the cross examination of a witness of the other parties may be produce. Option number A, till settlement of issue, after settlement of issue, any time when required along with the pleadings. क्या कह रहा है, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, for the cross examination of witness of the other party may be produce. अगर ऐसी कोई सिचुएशन है जहां पर किसी भी अदर पार्टी का विटनेस आया हुआ है और हम जो है उस पार्टी का क्रॉस एग्जामिनेशन कर रहे हैं, तो ऐसे केसेस में अपने डॉक्यूमेंट्स को कब प्रोड्यूस करना होगा, सेटलमेंट इश्यूज पर, after the settlement of issues, या फिर जो है एनी टाइम व्हेन रिक्वायर्ड, या फिर अलोंग विद द प्लीडिंग्स। तो ठीक है, एनी टाइम व्हेन रिक्वायर्ड, जब जरूरत होगी उसी टाइम पर जो है cross examination of other party के विटनेसेस को, क्रॉस एग्जामिनेशन तो सबको पता है ना, अदर पार्टी के विटनेस को हम जो है क्या कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस करके क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकते हैं। तीन तरह के एग्जामिनेशन होते हैं, पहला होता है एग्जामिनेशन इन चीफ, दूसरा होता है एग्जामिनेशन, अ, क्रॉस एग्जामिनेशन, और तीसरा होता है जो है री एग्जामिनेशन। तीनों ही चीजें आपको पता है, ठीक है, तीनों ही एग्जामिनेशन जो है हमारे यहाँ पर कराए जाते हैं। Moving ahead, option number C is the correct answer of this question.
Which one of the following provision of Civil Procedure Code 1908 is related to affidavit? Affidavit से कौन सा जो है ऑर्डर रिलेट करता है? Order number 17, order number 26, order number 19, order number 39। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और आपको देखने को मिलेगा कि ये जो है बहुत ही क्या, बहुत ही एफिडेविट से हमें जो है CPC में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि एफिडेविट पर ही की जाती हैं, लेकिन हमें जो है पता होना चाहिए कि एफिडेविट हमारा कौन से जो है ऑर्डर में प्रोवाइड किया गया है। तो ऑर्डर नंबर जो है क्या है, ऑर्डर नंबर 19 जो है उसमें हमको देखने को मिलता है क्या, ऑर्डर नंबर 19 में एफिडेविट का principle. Option number C is the correct answer of this question. C जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। मूविंग अहेड, आगे आते हैं। Under which order of which order under CPC provides the detail rules regarding the judgment and decree. अब देखो ऑर्डर नंबर 20 जो है वो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्डर है आपके जो है वो डील किससे करता है? वो डील करता है हमारा जजमेंट और डिक्री से। ठीक है, तो जब भी कोई जजमेंट आएगी उसके जो है कितने दिन के बाद में डिक्री बनाई जाती है, प्लस जो है जजमेंट का क्या फॉर्मेटिंग होगी, ये सारी चीज़ें ऑर्डर नंबर 20 में देखने को मिलती है। जजमेंट जब लिखा जाएगा तो जो है हर एक पॉइंट ऑफ कंटेंशन पे जो है जस्टिफिकेशन जज साहब को देना होगा, जजमेंट क्यों दिया गया है उसके जस्टिफिकेशन देने होंगे। तो ऑर्डर नंबर 20 का डिटेल्ड रीडिंग आपको करनी है, डिटेल रीडिंग आपको जो है इसकी करनी है, एक एक चीज़ को पढ़ना है। तो जजमेंट और डिग्री की जब भी बात होती है तो वो ऑर्डर नंबर जो है क्या, ऑर्डर नंबर पूरी तरीके से ऑर्डर नंबर किसमें 20 में दी गई है। अ, सर MPCJ की अभी तक कितनी क्लास हो चुकी हैं? MPCJ की ये CPC की हमारी कितनी क्लास है? 3 हमने सेक्शंस के लिए लगाई थी, फिर 2 ऑर्डर की हो चुकी हैं, दूसरी आज ऑर्डर की है और कल ऑर्डर की जो है तीसरी होगी। तो हमारी जो है टोटल 7 क्लासेस होंगी इसमें, जो कि कल आपकी एंड हो जाएंगी। सारे क्वेश्चन मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे हैं, वहां पर जाकर आप ले सकते हैं। ठीक, और डेली ही जो है 11 से 12 में आपको अब अगला सब्जेक्ट जो शुरू कराने वाला हूं परसों से, वो है इंडियन पीनल कोड के सारे एमसीक्यूज, क्योंकि इंडियन पीनल कोड भी 15 मार्क्स का MPCJ में आने वाला है। तो ऑर्डर नंबर 20 जजमेंट और डिक्री से जो है क्या करता है, रिलेट करता है। B is the correct answer of this question. Moving ahead, आगे चलते हैं। Date appointed by any court presenting the list of witness by the party to obtaining the summons to them for their attendance in the court shall not be later than 10 days, 15 days, 18 days या फिर 30 days। तो ठीक, ये क्वेश्चन कर चुके हैं अभी अभी थोड़ी देर पहले। ऑप्शन नंबर बी 15 डेज में आना होता है। Which condition the officer in charge of prison may refuse, ठीक है, ये भी कर चुके हैं। If the sufficient cause party to be thrice, ये भी हो चुका है। In a suit plaintiff himself wishes to appear without any permission. Repeat कैसे हो रहे हैं, एक सेकंड। अच्छा, वो पीछे की साइड ड्रैग हो गया है।
चलिए यहां से हमको आगे फर्दर कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which is the correct statement in the construct of summary procedure of the civil suit? Option A, may be invoked for the recovery of liquidated damage in the money payable by the defendant arising out of written contract. Option number B, may be applied suo motu by any civil court in its discretion in the interest of expedient adjudication. Option C, required by the defendant to seek leave to the defendant which is granted must be unconditional. Option number D, all of these statement are not correct. ठीक, तो यहाँ पर जल्दी से क्या है, यहाँ पर जल्दी से आपको जो है इसका आंसर करना है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, किसके रिस्पेक्ट में करेक्ट स्टेटमेंट बताना है आपको जो है हमारे इस क्वेश्चन का। तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पर may be invoked for the recovery of liquidated damage in the money payable by the defendant arising out of the written contract. Option number A is the correct answer of this question. Order number 29 rule 2 of civil procedure code deals with. Order number 29 rule 2 किससे, किससे जो है डील करता है? Attachment before judgement, temporary injunction, execution of decree या फिर अपॉइंटमेंट ऑफ रिसीवर। ठीक, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो ऑर्डर नंबर 29 है, रूल 2 है, वो हमारा टेम्पररी इंजंक्शन से जो है रिलेट करता है। ऑप्शन नंबर बी जो है क्या है, इसका बिल्कुल सही जवाब है। Moving ahead, in case of breach of term on which the injunction was granted under the civil procedure code 1908, the court may pass an order of option number A attachment and sale of the property, option number B attachment of property and detention of a civil prison, option C arrest and detention in the civil prison for the 3 month, option number D both A and C is the correct answer of this question. ठीक, तो यहां पर क्या कह रहा है, in case of breach of term on which the injunction was granted under the civil procedure code, the court may pass an order attachment and sale of the property. ठीक है, दूसरा attachment of the property and the detention in a civil prison, arrest and detention in civil prison for 3 month, both A and C is the correct answer. ठीक, तो attachment of the property and the detention, attachment of the property कर सकते हैं, डिटेंशन इन सिविल प्रिजन, ये दोनों ही काम जो है यहाँ पर किए जा सकते हैं। बी सही जवाब है। A receiver is an officer of the court, agent of the plaintiff, agent of the defendant या फिर जो है agent of the parties to a suit. ठीक, किसके बारे में बात कर रहा है? रिसीवर के बारे में बात कर रहा है। तो रिसीवर को अपॉइंट कौन करता है, ये चीज आपसे पूछी गई है। तो रिसीवर को जो है कोर्ट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। A is the correct answer of this question. Moving ahead, next question पर आते हैं। The code of civil procedure provide provides for granting of पर परमानेंट इंजंक्शन, परपीचुअल, मैंडेटरी या फिर टेम्पररी इंजंक्शन। ठीक है, तो यहाँ क्या कह रहा है कि सिविल प्रोसीजर कोड में हमको किस तरीके का जो है इंजंक्शन देखने को मिलता है। देखो परपीचुअल, परमानेंट और मैंडेटरी इंजंक्शन जो है कहां पर एसआरए में देखने को मिलते हैं।
ठीक, लेकिन टेम्पररी इंजंक्शन का बेसिक प्रिंसिपल हमें जो है CPC में देखने को मिलता है। तो D is the correct answer of this question. Clear? तो आज जो है हमने टेम्पररी इंजंक्शन मतलब जो है हमारा ऑर्डर नंबर 29 30 तक पढ़ लिया है। कल याद रखिएगा 30 से पहले अब आपको कौन-कौन से ऑर्डर को जो है अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। कौन-कौन से ऑर्डर को पढ़ना है वो मैं बता देता हूँ, क्योंकि 10 से लेकर जो हमारा क्या है 10 से लेकर 20 तक है या 30 तक है, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो हमारा ऑर्डर नंबर 12 है वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑर्डर 16 ए से कॉन्स्टिट्यूशन वाला है वहां से पूछे जाते हैं। उसके बाद आपके जो है क्या, हाँ, आपका 16 इंपॉर्टेंट हो गया, 17 हो गया, फिर 19 हो गया एफिडेविट, फिर 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्डर है, एक बार बेयर एक्ट की रीडिंग ले लेना। प्लस इसके बाद 21 के कुछ स्पेसिफिक जो है क्या रूल्स हैं, ऑर्डर 21 के स्पेसिफिक रूल्स हैं 10 जिनसे आपके क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद आपका जो मैंने पढ़ाया है 29 से और 24 प्लस 25 से, ये ऑर्डर भी आपको रीड करने हैं। और कल के लिए आपको क्या करना है, ऑर्डर नंबर 31 से स्टार्ट करना है और 51 तक डिटेल में पढ़ के आना है। कल से हम जो है क्या इन जो है पूरे सारे ऑर्डर्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को करने के बाद में क्या करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को करने के बारे में CPC को खत्म करने वाले हैं। परसों आईपीसी के एमसीक्यूज में आपके लिए स्टार्ट करने वाला हूं। क्लियर? तो जो है कल सारे स्टूडेंट जो है 31 से लेकर ऑर्डर 51 तक पढ़ के आएंगे। आज के कोई भी अगर डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन चाहिए तो Apurva Sharma ऑफिशियल इस टेलीग्राम ग्रुप से मुझसे कनेक्ट कर सकते हो और वहां से कनेक्ट कर लेना, ठीक है। Apurva Sharma 252 के इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके भी कोई भी जानकारी ली जा सकती है। StudyIQ Judiciary का जो लाइव फाउंडेशन बैच 10 है, जिसमें आपको एक साल के अंदर प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की तैयारी कराई जाती है, उस बैच में एडमिशन लेने का आज है आखिरी दिन। और जो भी लोग प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू की तैयारी 2024 या फिर 25 के लिए करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम है, जहां पर आपको मेंस के प्रोस्पेक्टिव से ही जो है सारी क्लासेस कराई जाती हैं। पूरा बैच आपको लाइव पढ़ाया जाता है, जहां पर आपकी कोई भी लाइव क्लास अगर छूटती है तो नेक्स्ट 2 इयर्स के लिए वो रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको दी जाती है। और अगर आप एपीयू का कोड यूज करते हैं तो 24,999 का ये कोर्स इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे, इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको दिया जा रहा है। आप खुद से भी इसमें एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले आप गूगल पर जाएंगे, गूगल पर जाने के बाद सर्च करेंगे StudyIQ Judiciary, ठीक। जब आप study I Q, StudyIQ Judiciary को सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है ओरिजिनल वेबसाइट पर जाते ही दिखेगा लाइव फाउंडेशन बैच 10 का ये बैनर। 27 नवंबर है आज और आज इस बैच में आखिरी डेट है एडमिशन लेने की। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर 37 का एक कोर्स दिखाई देगा। उसके बाद आप यहाँ पर जाएंगे तो ऑफर अवेलेबल में प्रोमो कोड अप्लाई करना होता है APU।
जैसे ही आप मेरे नाम के तीन अक्षर जो आपको डिस्प्ले पर दिख रहे हैं एपीयू का कोड अप्लाई करेंगे, ये कोर्स 24 मंथ की वैलिडिटी के साथ मात्र इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको दिया जा रहा है, फिफ्टी थाउजेंड का फ्लैट डिस्काउंट के बाद। जब आप बाय नाउ के ऑप्शन पर जाओगे, इतने सारे पेमेंट्स के ऑप्शन दिखेंगे, इसमें से किसी भी माध्यम से जब आप पेमेंट करोगे तो आपको फाउंडेशन बैच टेन में एडमिशन मिल जाएगा। इसी के साथ अगर आप एपीयू का कोड यूज करते हैं तो आपको फाउंडेशन बैच टेन में तो एडमिशन मिलेगा ही, प्लस StudyIQ Judiciary का जो सिक्सटीन स्टेट्स का रिकॉर्डेड कोर्स है महापैक, इसमें भी आपको ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। तो दो दो कोर्सेज दो साल की वैलिडिटी के साथ एपीयू के कोड के साथ आज रात तक ये ऑफर वैलिड रहेगा। इसके रिस्पेक्ट में भी अगर कोई डाउट आता है, क्वेरी आती है, तो आप मुझे डायरेक्टली रीच आउट कर सकते हैं Apurva Sharma ऑफिशियल इस टेलीग्राम ग्रुप पर या फिर Apurva Sharma टू फाइव टू के इस इंस्टाग्राम अकाउंट पर। इन दोनों ही जो है सोशल मीडिया हैंडल्स पर मैं हमेशा आप लोगों के लिए अवेलेबल रहता हूं। प्लस आज के क्वेश्चन टेलीग्राम से कलेक्ट कर लीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे डायरेक्टली कुछ भी जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching.